हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Aman Analysis में। तो दोस्तों आज का ये जो वीडियो है ये रहेगा NDA 1 2021 के रिज़ल्ट डेट के ऊपर। मेरे पिछले वीडियो में बहुत से बच्चों ने ये क्वेश्चन पूछा कि जो रिज़ल्ट है वो कब तक डिक्लेयर होगा और जो एसएसबी डेट्स हैं यानी कि जो इंटरव्यू के डेट्स होंगे वो कब तक मिलेंगे। तो बहुत सारे डाउट हैं और हर डाउट इस वीडियो में क्लियर होने वाला है, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखना। अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करते हैं फैक्ट्स के ऊपर, ठीक है। तो फैक्ट्स ये रहते हैं कि अगर आप पिछले बहुत से एनडीए देखोगे, NDA 2020, 2019, 2018, तो दोस्तों आपको ये मिलेगा ना कि जो आपका जो रिज़ल्ट है, रिज़ल्ट जो मिनिमम है वो 50 डेज़ के अंदर वो लोग कर देते हैं डिक्लेयर, यानी कि 50 दिन लगते हैं आपका जो रिज़ल्ट डिक्लेयर करने के लिए। दो तीन बार ऐसे केस आए हैं जिसमें 25 डेज़ में भी जो रिज़ल्ट है वो डिक्लेयर हुआ है, ये बात ठीक है। तो ये चीज़ सबसे पहले हम लोग फैक्ट समझ जाते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कि मैंने बहुत से वेबसाइट को भी चेक किया, आप लोग भी चेक करते होंगे, बहुत से वेबसाइट है यानी कि एसएसबी क्रैक जितने भी वेबसाइट है सबको अगर आप चेक करोगे तो उनका जो कंक्लूजन है वो एक ही मंथ के ऊपर है, ठीक है। और अगर आप घुमा फिरा कर देखोगे तो 50 डेज़ का ही क्राइटेरिया वो लोग भी फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको एक और चीज़ बता दूं कि एसएसबी, जो एसएसबी हैं वो एसएसबी डेट्स आ रही हैं, अलग अलग एंट्रीज़ के एसएसबी डेट्स कुछ जून में है, ठीक है, कुछ जुलाई में है, तो ये सब डेट्स तो आ रही हैं, यानी कि अगर आपका रिजल्ट डिक्लेयर होता है तो एसएसबी डेट्स में कोई डिले नहीं होगा, ये बात क्लियर है, ठीक है। तो 50 डेज़ आप मान के चलो कि आपका जो रिज़ल्ट है वो आ जाएगा। और 50 डेज़ के हिसाब से अगर आप देखोगे तो आपका फर्स्ट वीक ऑफ जून यानी कि जून के पहले हफ्ते तक जो आपका जो रिज़ल्ट है वो ज़रूर आपको मिल जाएगा। तो ठीक है, रिज़ल्ट आपका किस फॉर्म में रहता है? रिज़ल्ट आपका रहता है कि आपके जो रोल नंबर है उसके हिसाब से आपका रिज़ल्ट, मतलब नाम वाम नहीं होता उसमें, आपका बस जो बच्चे सिलेक्ट होते हैं सेवन थाउजेंड एट थाउजेंड बच्चे जितने भी होंगे उन लोग का क्या है, जो नाम है उन लोग का जो रोल नंबर है वो करते हैं डिक्लेयर, इन लोगों ने क्लियर किया है, जिन लोग का उसमें नहीं आता वो लोग वो क्लियर नहीं कर पाए एग्जाम, ठीक है। तो ये सिंपल सा फॉर्मेट है रिजल्ट का। उम्मीद करता हूँ आपके दिमाग में कोई डाउट आएगा नहीं। आपके दिमाग में अब ये रिजल्ट का डाउट नहीं, आगे प्रिपरेशन करने का डाउट आना चाहिए, ठीक है। तो और भी अगर आपको क्वेश्चन है तो पूछना कमेंट सेक्शन में ज़रूर, उसका आंसर भी आपको मैं भी अगली वीडियो में देखूँगा। चलता हूँ, जय हिंद, जय भारत।